Axis bank max life insurance में अपनी शेयर होल्डिंग बढ़ा के 29% करने वाला है और इसी के चलते आज के दिन axis bank का शेयर बढ़ा 7% और साथ ही साथ max फाइनेंशियल सर्विसेज का शेयर बढ़ा 4.41%। Max financial services as on date max life insurance का सबसे बड़ा मेजर स्टेक होल्डर है। क्या है ये डील, क्या है इस डील से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स, और साथ ही साथ आज axis bank का रिजल्ट भी आया है, हम उस रिजल्ट के भी कुछ ऐसे हिडन पॉइंटर्स डिस्कस करने वाले हैं। सभी को पता है लॉस हुआ है, पर लॉस के अलावा कुछ अच्छी चीजें भी हुई है। हर एक चीज को हम ढंग से डिस्कस करेंगे और साथ में डिसाइड करेंगे as an investor and as an trader क्या मुझे आज के दिन axis bank के या फिर max फाइनेंशियल सर्विसेज के इस न्यूज के बेसिस पे शेयर खरीदने चाहिए, नहीं खरीदने चाहिए, क्या करना चाहिए हमें, जानेंगे हम आज इस वीडियो में। मेरा नाम है Anant Ladha, C F A, C A, C F P, L L B, और आप सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल पे जिसका नाम है invest Aaj for kal. अभी ही इस चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन क्लिक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप भूल जाएंगे, क्योंकि वीडियो होने वाला है इतना इंटरेस्टिंग कि आप रह जाएगा आपको सब्सक्राइब करना। सो अभी ही इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज का डिस्कशन। सबसे पहले ये जो डील हुई है ना, जो axis bank max life insurance में स्टेक बाय करने वाला है, इससे रिलेटेड पॉइंट्स को समझते हैं। सबसे पहला और इंपॉर्टेंट पॉइंट, क्यों इंपॉर्टेंट है मैं वो भी बताने वाला हूं, ध्यान से सुनेगा। सबसे पहला पॉइंट, अभी जितनी भी रेगुलेटरी परमिशन है आरबीआई की, आईआरडीए की और साथ ही साथ कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया की, इन सभी की परमिशन आना पेंडिंग है। अभी जो ये डील है ना इनिशियल स्टेज पे है, फाइनल होने में अभी भी 6 से 9 महीने लगने वाले हैं। ये पता है पत्ता लगाना क्यों जरूरी है और आपको ये बताना क्यों जरूरी है कि अभी भी ये फाइनल नहीं हुई डील। 2016 जून में एक डील होने वाली थी जिसमें HDFC life max life insurance के शेयर्स बाय करने की बात हुई थी, पर वो डील एंड में कैंसिल हो गई थी न्यूज आने के बाद। इसीलिए हमें ये समझना बहुत जरूरी है कि आज के दिन ये जो डील है बेसिक स्टेज पे है। ये है point number 1। Point number 2, Axis bank अभी max लाइफ इंश्योरेंस में 29% स्टेक परचेज करने वाला है। इससे पहले 72.50% का स्टेक है max फाइनेंशियल सर्विसेज का। ये वही शेयर है जिसका आज प्राइस 4.41% बढ़ा ये न्यूज आने के बाद, और बाकी 25.50 एमएसआई करके एक इंश्योरेंस कंपनी है जिसका स्टेक है। अब axis bank भी एक मेजर स्टेक होल्डर होने वाला है, 30% इसका टोटल स्टेक हो जाएगा अगर ये डील कंप्लीट हो जाती है तो। अभी लगभग 1-2% के आसपास है जो बढ़ के 30% हो जाएगा। नेक्स्ट समझना जरूरी है, ये जो डील होगी ना, इससे axis bank को क्या फायदा है और max लाइफ को क्या फायदा है। axis bank को क्या फायदा है? axis bank आज के दिन one of the biggest India की प्राइवेट बैंक है, नंबर 3 आती है। उसके साथ जब इतनी बड़ी बैंक्स हो जाती है ना, इंटरेस्ट इनकम तो एक मेन सोर्स ऑफ इनकम होता ही है बैंक्स का, साथ ही साथ नॉन इंटरेस्ट इनकम बढ़ाने के लिए भी इनका फोकस चले जाता है। ये टोटल जो डील होने वाली है लगभग 1700 करोड़ की होने वाली है। axis bank के लिए 1700 करोड़ का अमाउंट इतना बड़ा नहीं है, पर इस अमाउंट से, इस डील होने से axis bank की जितनी भी नॉन इंटरेस्ट इनकम है वो बढ़ेगी और वो बहुत अच्छी तरीके से बढ़ सकती है। ये हुआ axis bank का फायदा।
max life insurance को क्या फायदा होने वाला है? axis bank की आज के दिन 4400 से ऊपर ब्रांचेस है, 4415 टू बी एग्जैक्ट ब्रांचेस है। इन सभी ब्रांचेस पे max लाइफ के प्रोडक्ट बिकना स्टार्ट हो जाएंगे और एक नए सेटअप ऑफ क्लाइंट्स, एक नया सेटअप ऑफ ब्रांचेस, बनी बनाई ब्रांचेस max लाइफ को मिलने वाली है। सो इसलिए max लाइफ को होने वाला है फायदा। पर क्या इस सिर्फ इस डील के बेसिस पे हमें शेयर बाय कर लेना चाहिए? मेरे अकॉर्डिंग नहीं। जी हाँ दोस्तों, रीजन समझिएगा। हमें हमेशा बोलता हूं, buy on rumours and sell on news. News आते ही सेल करना चाहिए। जैसे भी बैंक के हम, इससे पहले कि हम फाइनल डिसीजन पे पहुंचे ना, हमें बैंक के फाइनेंशियल्स भी देख लेने चाहिए। पुराने फाइनेंशियल्स देखते हैं, फिर जो आज रिजल्ट आया ना उसकी बात करते हैं। सबसे पहले दिसंबर तक की बात करते हैं। जो axis bank का ईपीएस था दिसंबर क्वार्टर में वो 6.23 था, जो सितंबर में था वो माइनस पॉइंट फोर थ्री था, बहुत ही कम था। और साथ ही साथ इनका दिसंबर क्वार्टर में जो आरओई आया था, रिटर्न ऑन इक्विटी था, सिर्फ और सिर्फ 7 था। जी हाँ दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 7 था दिसंबर में आरओई। मतलब बेसिक क्राइटेरिया ही axis bank अभी तक हमारे पूरे नहीं कर पाया है। और आज के दिन axis bank से बेटर, चाहे एचडीएफसी हो चाहे कोटक हो, बेटर ऑप्शंस अवेलेबल है। max फाइनेंशियल सर्विसेज की बात करें, दिसंबर क्वार्टर में इसके जो टोटल ईपीएस था 2.21 था। सितंबर की बात करें तो माइनस वन पॉइंट जीरो वन था, मतलब कोई इतना कुछ इंप्रेसिव फिगर नहीं है। रिटर्न ऑन इक्विटी भी 2.46 है, सो इतना कुछ अमेजिंग नहीं है। इसीलिए सिर्फ इस न्यूज के बेसिस पे इन्वेस्ट करना थोड़ा सा हो जाता है क्वेश्चन मार्क। अगर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स है उनको इस न्यूज के बेसिस पे इन्वेस्ट करना क्वेश्चन मार्क है। अभी जो आज रिजल्ट आया ना axis bank का, उसको भी पहले समझ लेते हैं, फिर फाइनल कंक्लूड करते हैं रीजनिंग के साथ कि क्यों अभी नहीं करना चाहिए और मोर देन दैट कब कर लेना चाहिए, उस चीज को भी हम समझेंगे इसी वीडियो में। सो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। अब हम यहां से डिस्कस करने वाले हैं जो आज axis bank का रिजल्ट आया है उसको बहुत नेगेटिव पोर्ट्रे किया है, पर क्या वो उतना नेगेटिव है या वो अच्छा है? क्या है पॉइंटर्स आज के axis bank के रिजल्ट्स के बारे में, अब वो डिस्कस करते हैं। उससे पहले अगर आप चाहते हैं कि हम आपका फाइनेंस, आपके पोर्टफोलियो पर्सनली मैनेज करें, डिस्क्रिप्शन में helpline नंबर है, आप कनेक्ट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि नहीं यार मैं पर्सनली मैनेज नहीं करवाना चाहता, तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन क्लिक कर लीजिए। टेलीग्राम पे, Instagram पे और साथ ही साथ Twitter पे पक्का जुड़ जाएगा, बहुत रेगुलर फीड्स आते हैं। इवन टेलीग्राम पे 2100 से ऊपर लोग जुड़ चुके हैं, सो आप अगर नहीं जुड़े तो जुड़ जाइएगा। अब बात करते हैं आज के रिजल्ट की। आज axis bank का जो रिजल्ट आया टोटल 1387.78 करोड़ का लॉस हुआ है। एवरीवन वाज एक्सपेक्टिंग कि थोड़ा बहुत प्रॉफिट आ सकता है, बट इतना मेजर लॉस आया है। इस लॉस का जो मेजर कारण है वो है एनपीए और प्रोविजनल्स, जो हम एक्सपेक्ट भी कर रहे थे। कोरोना वायरस और लॉकडाउन के चलते प्रोविजंस और एनपीए बढ़ेंगे बैंक में, इसी के ध्यान में रखते हुए एनपीए और प्रोविजन बढ़े हैं और ये जो प्रॉफिट का फिगर आ सकता था वो लॉस का आया है। लास्ट ईयर सेम पीरियड में ऑलमोस्ट 2300 करोड़ का प्रॉफिट था, जो कम होके 1300 का लॉस हो गया है। बट पता है ये नेगेटिव तो है, पॉजिटिव क्या है साथ में, जो ग्रॉस एनपीए का रेशियो है ना वो 4.86 पे गिर गया है। जी हाँ दोस्तों, एनपीए रिड्यूस हुए, जो एसेट की क्वालिटी वो इंप्रूव हुई है। यूजुअली axis bank का ट्रेडिशनली जो ग्रॉस एनपीए रहा है ना वो 5% के आसपास रहा है, और साथ ही जो नेट एनपीए रेशियो है वो 1.56 हो गया है, जो यूजुअली 2% के आसपास रहा है। सो I know loss बड़े हैं, लॉसेज हुए हैं, पर जो लोन्स है वो उसकी क्वालिटी काफी अच्छी हुई है। मोर देन दैट आने वाला जो फ्यूचर है axis bank का, हो सकता है कुछ महीने कुछ क्वार्टर्स के बाद बहुत अच्छा हो, क्योंकि इनकी लोन्स की बुक उन्होंने इंप्रूव करने की कोशिश करी है। इस क्वार्टर में उनको लॉस तो हुआ है, बट उनका नेट इनकम इंटरेस्ट जो है और साथ ही साथ जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है दोनों ही बढ़ा है। कितना बढ़ा है? जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 17% बढ़ा है और साथ ही नेट इंटरेस्ट इनकम भी ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 19% बढ़ के 6800 करोड़ तक पहुंच गई है। प्लस जो axis bank का आगे फोकस है कि लोन्स बुक्स अच्छी रखनी है, वो फोकस बहुत ठीक है। तो ये टोटल बात की जाए, अगर इस आज के रिजल्ट को कंक्लूड किया जाए, हम लोग लॉसेज में हैं मान लिया जाए। मेन लॉस का कारण हुआ कि मैंने एनपीए और प्रोविजनिंग बहुत ज्यादा करी है। नेट इनकम चाहे इंटरेस्ट इनकम हो चाहे ऑपरेटिंग इनकम हो, दोनों बढ़ी है, बट प्रोविजंस इतने ज्यादा थे कि मुझे लॉस हुआ है। आने वाले टाइम में कोरोना वायरस का इंपैक्ट क्या होने वाला है? कोरोना वायरस के समय एक तो सबसे पहले तीन महीने तक ईएमआई की माफी मिली चुकी है, इसके बाद जो लोन्स के डिफॉल्ट हो वो शायद बढ़ सकते हैं। मोर देन दैट इस समय इस तीन महीने डिफिकल्ट होने वाले हैं, more than that next six months Axis bank के लिए डिफिकल्ट होने वाले हैं। और इसीलिए हमें आज के दिन चाहे वो axis bank हो चाहे max फाइनेंशियल सर्विसेज हो, अवॉइड करना चाहिए। हो सकता है कुछ टेक्निकल बेसिस पे ट्रेडर्स कुछ ट्रेड कर जाए। जैसे अभी पता है आज एक और गजब की चीज हुई है। आज के दिन मार्केट में नॉर्मल मार्केट 1.20% मतलब सवा परसेंट के आसपास बढ़ा, बट जो बैंकिंग सेक्टर है वो बहुत ज्यादा बढ़ा और सब हैरान परेशान है कि बैंकिंग बढ़ा, फार्मा टूटा। इसका मेन कारण क्या है? इसका कारण भी हम इसी वीडियो में डिस्कस कर लेते हैं। इसका मेन कारण जितने भी फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट है, ऑप्शंस के कॉन्ट्रैक्ट है और जो कटान है वो थर्सडे को परसों होने वाली है। जी हां दोस्तों, आपका जैसे फाइनेंस में नेगेटिव व्यू था, इंडिया के बड़े इन्वेस्टर्स का भी नेगेटिव व्यू था। आपका जैसे फार्मा में पॉजिटिव व्यू था, इंडिया के बड़े इन्वेस्टर्स का भी फार्मा में पॉजिटिव व्यू था। सो इसी को ध्यान में रखते हुए जितने भी फाइनेंस के स्टॉक्स हुए सबने शॉर्ट कर रखे थे, तो वो कवर करने पड़ेंगे। कवर करने पड़ेंगे मतलब बाय करने पड़ेंगे, क्योंकि कटान आ गई थर्सडे को। सो हो सकता है एक दो दिन और जब तक ये कटान है थर्सडे तक फाइनेंस सेक्टर बेटर परफॉर्म कर सकता है। बट इवेंचुअली देखिए, इसको हम ना टेक्निकल लैंग्वेज में सेक्टर रोटेशन बोलते हैं। और स्पेशली जब कटान होती है, कटान in the sense futures options contract की आखिरी डेट होती है every Thursday of one month. इस मंथ के आखिरी थर्सडे में सारे फ्यूचर्स ऑप्शंस के कॉन्ट्रैक्ट की कटान आती है। उस समय क्योंकि फाइनेंस में सब नेगेटिव थे, उन्होंने सबने शॉर्ट कर रखा होगा या फिर साथ ही साथ कॉल या पुट बेच रखे होंगे। दोनों ही केसेस में अब उनको कवर करना पड़ेगा। कवर करने के लिए जैसे ही वो परचेस करेंगे, for the time being last एक दो दिन से आप देख ही रहे होंगे, और हो सकता है एक दो दिन और फाइनेंस सेक्टर चल जाए, बट लॉन्ग रन में कोरोना वायरस के इंपैक्ट को ध्यान में रखते हुए फाइनेंस सेक्टर के लिए होने वाला है बुरा हाल। और अभी एटलीस्ट हमें axis bank को और max फाइनेंशियल सर्विसेज को सिर्फ इस न्यूज के बेसिस में परचेस करना हो सकता है एक बहुत ही बड़ा धोखा। इसलिए सिर्फ एक न्यूज के बेसिस पे परचेस हमें आज के दिन नहीं करना है। हो सकता है कुछ आने वाले समय में, कुछ आने वाले महीनों में सिचुएशन ठीक हो जाए और कुछ बेटर कंडीशंस आ जाए, फिर हम डिस्कस करेंगे कि हमें परचेस करना है या नहीं करना। पर आज के दिन इससे बेटर ऑप्शंस, दोनों ही कंपनी से बेटर ऑप्शंस अवेलेबल है। इतना अच्छा रिटर्न ऑन इक्विटी नहीं है, रिजल्ट्स इतने अच्छे आए नहीं है। I know IndusInd bank का भी रिजल्ट खराब आया, पर वो स्टॉक चल गया। उसका भी कारण सेम कि सबको सौदे काटने हैं, लास्ट थर्सडे आ गया है, उसके लिए उनको रिवर्स ट्रांजेक्शंस करने बहुत जरूरी है। और दूसरा रीजन ये भी हो सकता है कि यार बहुत करेक्ट हो गया था, थोड़ा सा पुल बैक आ गया।
दोनों ही कारण में टेक्निकल रीजंस को ध्यान में रखते हुए, कोरोना वायरस और लॉकडाउन के इंपैक्ट को ध्यान में रखते हुए बैंकिंग एज ए सेक्टर में हमें कुछ लॉन्ग एक्सपोजर ज्यादा एज ऑफ नाउ नहीं बढ़ाना है और जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स भी है उनको सिर्फ बेस्ट कंपनीज के साथ रहना है, चाहे वो एचडीएफसी हो, चाहे कोटक हो, चाहे एचडीएफसी एएमसी टाइप की कुछ कंपनीज हो, जो बेस्ट स्टॉक्स है ना उसी को हमें पिक करना है। सेकंड बेस्ट तक भी अभी कोरोना वायरस के इंपैक्ट के चलते और लॉकडाउन के इंपैक्ट के चलते हमें नहीं जाना है। आई होप आपको इस वीडियो में मजा आएगा। टेलीग्राम में पक्का जुड़ जाइएगा। Instagram और Twitter पे बहुत अच्छी रेगुलर फीड्स आती है। अगर आप चाहते हैं हम पर्सनली मैनेज करें, डिस्क्रिप्शन में नंबर है। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए हैप्पी इन्वेस्टिंग, घर रहिए, स्वस्थ रहिए और अपने पैसे बनाते रहिए। See you very soon.